डेयर फ्रेंड्स एक बार फिर से स्वागेता आप सभी का आपके अपने चैनल चंदराज सर्वें डेयर फ्रेंड्स आज का वीडियो बहुत इंप्रेशिब वीडियो होगा और एक बहुत बहुत आप्तो इंप्रेंट शुपर्टिक्स जिसका नाम है सब्सक्राइब कर लिए और आप सोच रहें यह सुपाइब किसी चीज़ का नहीं है यह सुपाइब कंपलेक्स कंपाउंड जो आप पढ़ रहे थे कोडिनेशन कंपाउंड उसमें इफेक्टिव एक नमबर निकालने का तरीका बता रहा हूं कैसे आप विदी सेकिंड निकाल सब्सक्राइब कर लिए और सब्सक्राइब कर लिए मैंने आपको बताया था कि 1S मिन्स और सब्सक्राइब जुड़े रहेगा मेरे साथ मर्यों फ्रेंट्स लिक्राओं के पास EAN इफेक्टिव एक्टिव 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 एक् तो आपको क्या करना है atomic number लेना है central metal atom का और minus oxidation state और plus 2 into coordination number बस इतना ध्यान रखना आपको किसी भी complex compound का effective atomic number बिल जाएगा इसकी guarantee है आप सुतने होंगे सर कैसे एक दब simple example लिख रहाँ आपके पास ये लिख रहाँ condition K4 FE CN का hall 6 आपको लखना है condition कि सर बताओ कैसे निकलेगा बह atom का लेना है atomic number iron atom number 26 minus oxidation state अगर आप निकालोगे तो ये x plus 1 into 44 और CN पे चार्ज नेगेटिव लेकिन था minus 1 into 6 minus 6 equal to 0 so x equal to plus 2 so oxidation state 2 और plus 2 into coordination number कितना है 6 तो ये आपके पास हो गया कितना 24 और plus 12 हो गया आपके पास मतलब 36 हो गया ये effective atomic number आसान तरीका कितना ही जीवे है best way है मैं समझ रहा हूँ और बहुत असानी से आप किसी भी complex compound को निकालोगे आप सोचोगे सरे एक एक जापल और क्यों ने देजूँ ये देखो आप NICL का hall 4 ये लिख रहा हूँ निकल tetracargonil ये 2 minus right बहुत simple बहुत बहुत simple आप निकाल ये हैं condition x plus ये आपके पास chlorine है minus 1 into 4 minus 4 और equal to आप लिख रहे हैं condition क्या ये 2 plus लिख रहा हूँ ये है 2 आपके पास right या 2 minus लिख रहा हूँ यहाँ पे condition ये minus 2 है आपके पास यहाँ minus 4 इदार आके plus 4 so x equal to plus 2 निकाल लो ना effective atomic number बहुत आसान है कैसे atomic number of central atom nickel 28 minus oxidation state कितना 2 और plus 2 into coordination number 4 8 है समझ में तो 28 और 8 कितना होगे आपके पास जल्दी बोलो नो फटाफट फटाफट ये 26 और plus 8 होगे आपके पास 34 ये effective atomic number को follow नहीं करेगा ध्यान रहे effective atomic number का main purpose था कि अपने nearest inert gas configuration को achieve करना clear है सिद्विक में यही बोला था याद करो सिद्विक का concept कि कोई भी कोई भी metal central metal atom तब तक लाइगें से electron लेता रहेगा जब तक उद भी arrest electronic configuration ना gain कर ले समझना ध्यान से अगला condition क्या बोल रहा हूं यह लिख रहा हूं nickel tetracarbonilistra का condition मैंने लिखा मालो देखना effective atomic number follow करेगा कि नहीं करेगा पहले निकाल लेते हैं चलिए central atom का oxygen central atom का atomic number nickel 28 minus 2 into oxidation number अरे मेरे भाई आप सुचरेंगे sir oxidation state क्यों नहीं लिया क्यों लूंगा 0 को लेने से क्या फाइदा है यह x plus neutral lagging 0 into 4 equal to 0 so x equal to 0 and plus 2 into coordination number 4 यह हो गया आपके पास 8 तो 28 और प्लस हो गया कितना 8 मतलब 36 तो यह follow करेगा बोलो आया समझ में तो my dear students मैं उमीद कर रहाँ आप किसी भी element का effective atomic number within second निकालेंगे आपको कोई भी पेल लगाने के जरूरती पड़ेगा असानी से आप mocking निकाल सकते हैं बोलो आया समझ में निकालोगे तो सेंट्रल अटम का oxidation number 28 माइनस यह atomic number 28 माइनस oxidation state यहां निकालो 2 आएगा और coordination number 4 है तो 2 into coordination number 4 यह 26 और plus 8 आगया आपके पास मतलब 34 आगया clear है तो my dear friends मैं उमीद कर रहा हूं कि आज के बाद किसी भी complex compound का effective number आप यही निकालेंगे चुटकियों में तो dear friends अगर यह आपको ट्रिक्स अच्छा लगा होगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक thank you so much मेरे साथ बन रहे हैं